लाल लाल चुकंदर आपने अक्सर सलाद के तौर पर खाया होगा इस कंद मूल के कई फायदे हैं इसे शारेरिक मजबूती मिलती है और स्टैमिना भी बढ़ता है इसके साथ ही ये बढ़ती उम्र में ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करते हुए आपके मस्तिश को स्वस्त रखने में भी मददगार होता है लेकिन इन फायदों के अलावा भी चुकंदर खाने के कई बड़े फायदे बताये जाते हैं दरसल चुकंदर में बीटा लेंस नाम का एक नैचुरल पिगमेंट होता है जो इसे गहरा मजबूत रंग देता है यही पिगमेंट इसे एंटी आक्सिडेंट बनने की ताकत भी देता है कुछ साल पहले इटली में एक शोध किया गया था जिससे पता चला था कि चुकंदर में कोलन कैंसर की कोशिकाओं को नश्ट करने की भी ख्रमता है चुकंदर की खुवी यह है कि यह नाइट्रेट से भरपूर होता है जब हम चुकंदर खाते हैं तो हमारे मुँ में रहने वाले बैक्टीरिया नाइट्रेट को नाइट्रिक आक्साइड में बदलना शुरू कर देते हैं आइक्सपोर्ट्स बताते हैं कि नाय्टिक ऑकसाइड खून की नलिको चौड़ा करता है इससे खून आसानी से बहपाता है इतना ही नहीं नाय्टिक ऑकसाइड को कामो तेजना के लिए भी जरूरी माना जाता है खलाकि अब तक किसी शोध में ऐसा नहीं बताया गया है कि अरस रोज पिया जाए तो इसका असर ब्लड प्रेशर पर देखने को मिल सकता है एक शोच से पता चलता है कि कुछ हफते तक अगर दिन में दो चुकंदर खाये जाए तो ब्लड प्रेशर में औस तन 5 मिलिमीटर तक गिरावट आ सकती है और अगर ये गिरावट बरकरार रहत तो स्ट्रोक, हार्ट अटेक पढ़ने के जोखिम को 10 फीसद तक कम किया जा सकता है चुकंदर हमारे मस्तिश्क के लिए भी काफी फायदेमन होता है इससे मस्तिश्क में होने वाले ब्लड फ्लो को बढ़ाने में मदद मिलती है अगर हम एक्सेसाइज करने के साथ साथ चु बार चुकंदर के रस का सेवन किया जाए तो आपके मूँ के अंदर के बैक्टीरिया का संतुरन बहतरीन हो सकता है अब बात करते हैं कि चुकंदर को कितनी देर पहले खाएं जिससे शरीर पर बहतर असर दिखे शोद के मुताबिक अगर खेल के प्रदर्शन में सुधार कर करना हो तो खेल शुरू होने से लगभग दो से तीन घंटे पहले चुकंदर खाना चाहिए क्योंकि नाइट्रेट को खून में घुलने में थोड़ा समय लगता है चुकंदर को किस तरह खाएं कि ये सबसे बहतर असर दे इसके लिए कहा जाता है कि चुकंदर का सबसे ज़ पाने में इस्तमाल करना चाहिए क्योंकि उस उबले पानी में ही जादा तर नाइट्रेट घुल जाता है और फेंकने पर उससा बेकार हो जाता है तो चुकंदर की ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताईएगा अपने दोस्तों के सा साथ इस बार चुकंदर भी घर लाना मत भूलिएगा